ओम शांति। आज 9 मार्च 2022 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे और आज की मुरली में बाबा हम बच्चों को इस पुरानी देह और पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग्य दिलाते हैं। बाबा कहे, तुम्हें अंतिम समय किसी की भी याद नहीं आनी चाहिए। इसको कहा जाता है सच्चा काशी कलवट। तभी तुम पास विथ ऑनर्स बनेंगे और संपूर्ण सजाओं से मुक्त हो जाएंगे। तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, इस पुरानी देह का भान भूलो, इससे ममत्व मिटाओ तो तुम्हें फर्स्ट क्लास शरीर मिल जाएगा। यह शरीर तो खत्म हुआ ही पड़ा है। प्रश्न है आज की मुरली से, इस ड्रामा का अटल नियम कौन सा है जिसे मनुष्य नहीं जानते हैं? उत्तर, अटल नियम है जब ज्ञान है तो भक्ति नहीं, और जब भक्ति है तो ज्ञान नहीं। जब पावन दुनिया है तो कोई भी पतित नहीं, और जब पतित दुनिया है तो कोई भी पावन नहीं। यह है ड्रामा का अटल नियम जिसको मनुष्य नहीं जानते हैं। अर्थात ये ड्रामा का कायदा है, जब दिन है तो रात नहीं, रात है तो दिन नहीं। आज की मुरली से दूसरा प्रश्न है, सच्ची काशी कलवट खाना किसे कहेंगे? उत्तर है, अंत में किसी की भी याद न आए, एक बाप की ही याद रहे। यह है सच्ची काशी कलवट खाना। काशी कलवट खाना अर्थात पास विथ ऑनर हो जाना, जिसमें जरा भी सजा न खानी पड़े। संपूर्ण पास विथ ऑनर होंगे तो बिल्कुल सजा नहीं खानी पड़ेगी। आज की मुरली से पहले गीत बजा है, दर पर आए हैं कसम ले। ओम शांति। बाप बच्चों को समझाते हैं क्योंकि बच्चों ने बाप को अपना बनाया है और बाप ने बच्चों को अपना बनाया है। क्यों? क्योंकि दुखधाम से छुड़ाए शांति धाम और सुख धाम में ले जाना है। अभी तुम सुखधाम में जाने के लिए लायक बन रहे हो। पतित मनुष्य कोई पावन दुनिया में नहीं जा सकते। कायदा नहीं है पतित मनुष्य कोई पावन दुनिया में जा सके, कायदा ही नहीं है। यह कायदा भी तुम बच्चे ही जानते हो।
मनुष्य तो इस समय पतित विकारी है। जैसे तुम पतित थे, अब तुम सब आदतें मिटाए सर्वगुण संपन्न देवी देवता बन रहे हो। गीत में कहा, हम जीते जी मरने अथवा आपका बनने आए हैं। कसम लिया है तो हम जीते जी मरने अथवा आपका बनने आए हैं। फिर आप जो हमको मत देंगे, क्योंकि आपकी मत तो सर्वोत्तम है, इसीलिए बाबा को कहते हैं आप जो मत देंगे हम उस पर चलेंगे। और जो भी अनेक मतें हैं वह है आसुरी। इतना समय तो हमको भी पता नहीं था कि हम कोई आसुरी मत पर चल रहे हैं। न दुनिया वाले समझते हैं कि हम ईश्वरीय मत पर नहीं चल रहे हैं, न वो समझते न हम समझते थे। रावण मत पर है। बाबा कहते बच्चे आधा कल्प से तुम रावण मत पर चलते आए हो। अब बाबा रियलाइजेशन देते हैं कि आधा कल्प से तुम रावण मत पर चलते आए हो। वह है भक्ति मार्ग रावण मत। कहते हैं राम राज्य ज्ञान कांड, रावण राज्य भक्ति कांड। जैसे Ramayana में अलग-अलग कांड दिखाते, वास्तव में बाबा कहे दो कांड है, राम राज्य है ज्ञान कांड और रावण राज्य है भक्ति कांड। तो ज्ञान, भक्ति और वैराग्य। किससे वैराग्य? भक्ति से और पुरानी दुनिया से वैराग्य। ज्ञान दिन, भक्ति रात। रात के बाद दिन आता है। वैराग्य है भक्ति से और पुरानी दुनिया से। यह है बेहद का राइटियस वैराग्य। हाँ, बाबा कहे यह है बेहद का राइटियस वैराग्य। सन्यासियों का वैराग्य अलग है, हमारा अलग वैराग्य है, पुरानी दुनिया से, पुरानी देह से, भक्ति से। और इसको बाबा ने कहा बेहद का राइटियस वैराग्य। सन्यासियों का वैराग्य अलग है, वह सिर्फ घर बार से वैराग्य करते हैं, वह भी ड्रामा में नूंद है। उनके वैराग्य से भी पृथ्वी थमी रही। हद का वैराग्य अथवा प्रवृत्ति का संन्यास। बाप समझाते हैं तुम बेहद का संन्यास कैसे करो?
तुम आत्मा हो, भक्ति में न आत्मा का ज्ञान है न परमात्मा का ज्ञान रहता है। हम आत्मा क्या है, कहाँ से आए हैं, क्या पार्ट बजाना है, कुछ भी नहीं जानते। भक्ति में कोई भी इस प्रकार का आत्मा का ज्ञान भी नहीं है कि आत्मा क्या है, कहाँ से आए, क्या पार्ट बजाना है, कुछ भी नहीं जानते। सतयुग में सिर्फ आत्मा का ज्ञान है, वो भी कितना कि हम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। परमात्मा के ज्ञान की वहां दरकार नहीं, इसलिए परमात्मा को याद नहीं करते हैं। देवताएं परमात्मा को याद नहीं करते। यह ड्रामा ऐसा बना हुआ है। बाप है नॉलेजफुल, सृष्टि चक्र के आदि मध्य अंत का नॉलेज बाप के पास ही है। बाप ने तुमको आत्मा परमात्मा का ज्ञान दिया है। तुम कोई से भी पूछो आत्मा का रूप क्या है, कहेंगे वह ज्योति स्वरूप है। परंतु वह चीज क्या है, कुछ भी नहीं जानते। तुम अब जानते हो आत्मा बिल्कुल छोटी बिंदी स्टार है। बाबा भी स्टार मिसल है, परंतु उनकी महिमा बहुत है। बाबा भी स्टार है, परंतु उनकी महिमा अपरंपार है। अब बाप सन्मुख बैठ समझाते हैं कि तुम मुक्ति जीवन मुक्ति कैसे पा सकते हो। श्रीमत पर चलने से तुम ऊंच पद पा सकते हो। मुक्ति जीवन मुक्ति पाने का आधार श्रीमत। लोग दान पुण्य यज्ञ आदि करते हैं, समझते हैं भगवान रहम करके हमको यहां से ले जाएंगे, पता नहीं किसी न किसी रूप में मिल जाएगा, यही समझते हैं। पूछो कब मिलेगा तो कहेंगे अभी बहुत समय पड़ा है, अंत में मिलेगा। मनुष्य बिल्कुल अंधियारे में है, तुम अभी सोजरे में हो। तुम अब पतितों को पावन बनाने के निमित्त बने हो। गुप्त रूप में तुम्हें बहुत शांति से काम लेना है। ऐसा प्यार से समझाओ जो मनुष्य से देवता अथवा कौड़ी से हीरे मिसल चुटकी में बन जाए। हाँ, बाबा कहे ऐसे प्यार से समझाओ जो क्या मनुष्य से देवता अथवा कौड़ी से हीरे तुल्य चुटकी में बन जाए। कितना बाबा को ये रहता है कि बच्चे जल्दी जल्दी पुरुषार्थ करके संपूर्ण बने। अब बाप कहते हैं कल्प कल्प मुझे आकर तुम बच्चों की सेवा में उपस्थित होना है। यह सृष्टि चक्र कैसे चलता है वह समझाना है। वहां देवताएं बहुत मौज में रहते हैं। बाबा का वर्षा मिला हुआ है, कोई चिंता व फिक्र की बात नहीं। गाया जाता है गार्डन ऑफ अल्लाह। हम्म, देवताएं गार्डन ऑफ अल्लाह में। वहां हीरे जवाहरों के महल थे, बहुत धनवान थे। इस समय बाबा तुमको बहुत धनवान बना रहे हैं। किससे? ज्ञान रत्नों से। हमें धनवान बना रहे हैं ज्ञान रत्नों से। फिर तुमको शरीर भी फर्स्ट क्लास मिलेगा। अब बाबा कहते हैं देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो। यह देह और देह के संबंध आदि जो भी है सब मटेरियल है। तुम अपने को आत्मनिश्चय करो। बाबा कहे तुम अपने को आत्मनिश्चय करो। चौरासी जन्मों का ज्ञान बुद्धि में है। अब नाटक पूरा होता है, अब चलो अपने घर। बाबा क्या कहते हैं, अब चलो अपने घर। बुद्धि में यही रहे कि बस अब इस मटेरियल को छोड़ा कि छोड़ा, तब तो बुद्धि योग बाप के साथ रहे और विकर्म विनाश हो। गृहस्थ व्यवहार में कमल फूल समान रहना है, उपराम होकर रहो। कैसे रहना है गृहस्थ व्यवहार में कमल फूल समान? तो बाबा कहे उपराम होकर रहो। वानप्रस्थी घर बार से किनारा कर साधुओं के पास जाकर बैठ जाते हैं, परंतु ये ज्ञान नहीं कि हमको मिलना क्या है। उन साधुओं के पास बैठ करके भी क्या मिलना है। वास्तव में ममत्व तब मिटता है जब प्राप्ति का भी मालूम हो। अंत समय बाल बच्चे याद न आए, इसलिए किनारा कर देते हैं, इसलिए वानप्रस्थ आश्रम में चले जाते हैं। यहाँ तुम जानते हो इस पुरानी दुनिया से ममत्व मिटाने से हम विश्व के मालिक बन जाएंगे। यहाँ आमदनी बहुत भारी है, बाकी जो कुछ करते हैं अल्पकाल सुख के लिए पढ़ते हैं, भक्ति करते हैं अल्पकाल सुख के लिए। मीरा को साक्षात्कार हुआ, परंतु राज्य तो नहीं लिया, या राजघराने में पुनः जन्म तो नहीं लिया।
तुम जानते हो बाबा की मत पर चलने से भारी इनाम मिलता है। कौन सा इनाम मिलता है? प्योरिटी, पीस, प्रॉस्पेरिटी स्थापन करने लिए तुमको कितनी प्राइज मिलती है। बाप कहते हैं अब देह का भान उड़ाते रहो। हम आपको सतयुग में फर्स्ट क्लास देह और देह के संबंधी देंगे। क्या बाबा वायदा करता है? बाबा कहते तुम देह का भान उड़ाते रहो तो हम आपको सतयुग में फर्स्ट क्लास देह और देह के संबंधी देंगे। वहां दुख का नाम निशान नहीं। इसलिए अब मेरी मत पर एक्यूरेट चलो। मम्मा बाबा चलते हैं, इसलिए पहली बादशाही उन्हों को ही मिलती है। हंड्रेड परसेंट श्रीमत पर एक्यूरेटली चले। इस समय ज्ञान ज्ञानेश्वरी बनते हैं, सतयुग में राज राजेश्वरी बनते हैं। जब ईश्वर के ज्ञान से तुम राजाओं का राजा बन जाते हो, फिर वहां यह ज्ञान नहीं रहता है। यह ज्ञान तुमको अभी है। देह का भान अब तोड़ना है। मेरी स्त्री, मेरा बच्चा, ये सब भूलना है। ये सब मरे पड़े हैं। हमारा शरीर भी मरा पड़ा है। जैसे अर्जुन को दिखाया था ना, सब मरे पड़े हैं, तुमको खाली निमित्त बनना है। तो बाबा कहते हैं तुम्हारा शरीर भी मरा पड़ा है, हमको तो बाप के पास जाना है। इस समय आत्मा का भी ज्ञान किसको नहीं है। आत्मा का ज्ञान सतयुग में रहता है, सो भी अंत के समय आत्मा का ज्ञान शरीर सतयुग में होता है, लेकिन बाबा कहे सिर्फ अंत के समय जब शरीर बूढ़ा होता है तब आत्मा कहती है अब मेरा शरीर बूढ़ा हुआ है, अब मुझे नया लेना है। पहले तुमको मुक्तिधाम जाना है। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे कि घर जाना है, नहीं, घर लौटने का समय यह है। हाँ, घर लौटने का समय संगम युग है। यहाँ सन्मुख कितना ठोक ठोक कर तुम्हारी बुद्धि में बिठाते कि अब घर जाना है, अब पावन बनना है। सन्मुख सुनने और मुरली पढ़ने में रात दिन का फर्क है। आत्मा को अब पहचान मिली है, उसको ज्ञान के चक्षु कहा जाता है। कितनी विशाल बुद्धि चाहिए। छोटी स्टार मिसल आत्मा में कितना पाठ भरा हुआ है। अब बाबा के पिछाड़ी हम भी भागेंगे। शरीर तो सबके खत्म होने हैं। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी को फिर रिपीट होना है।
घर बार को छोड़ना नहीं है। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी को फिर से रिपीट जरूर होना है, लेकिन बाबा कहे घर बार को छोड़ना नहीं है, सिर्फ क्या करना है, ममत्व मिटाना है और पवित्र बनना है। किसको भी दुख नहीं दो, ये बाबा की श्रीमत है। सिर्फ शरीर से ममत्व मिटाना है, पवित्र बनना है, किसी को भी दुख नहीं दो। पहले ज्ञान का मंथन करो, फिर सबको प्रेम से ज्ञान सुनाओ। शिव बाबा तो विचार सागर मंथन नहीं करते, यह करते हैं बच्चों के लिए। ब्रह्मा बाबा करते हैं बच्चों को समझाने के लिए। फिर भी ऐसे समझो कि शिव बाबा समझाते हैं, इनको यह नहीं रहता कि मैं सुनाता। ब्रह्मा बाबा को ये फीलिंग नहीं रहती है मैं सुनाता हूँ, वो मैंपन का भान संपूर्ण बाबा ने समाप्त कर दिया था। इनको यह नहीं रहता है कि मैं सुनाता हूँ, शिव बाबा सुनाते हैं। इसे निरअहंकारी पना कहा जाता है। याद एक शिव बाबा को करना है। बाप जो विचार सागर मंथन करते हैं वह सुनाते हैं। बीच बीच में ब्रह्मा बाबा भी सुनाते हैं जो विचार सागर मंथन किया होता है। अभी बच्चे भी फॉलो करें, जितना हो सके अपने साथ बातें करते रहो। रात्रि को जाग कर भी ख्याल करना चाहिए, सोए हुए नहीं, उठकर बैठना चाहिए। हाँ, बाबा कहे ख्याल करने के लिए सोए सोए नहीं, उठकर बैठना चाहिए। हम आत्मा कितनी छोटी बिंदी है, बाबा ने कितना ज्ञान समझाया है। कमाल है सुख देने वाले बाप की। बाप कहते नींद को जीतने वाले बच्चे और सभी देह सहित देह के मित्र संबंधियों आदि को भूलना है, ये सब कुछ खत्म होना है। हमको बाबा से ही वर्षा लेना है और सबसे ममत्व मिटाकर गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहना है। शरीर छूटे तो कोई भी आसक्ति न रहे। ऐसी हमारी स्थिति हो कि शरीर छूटे तो कोई भी आसक्ति न रहे। अब सच्चा सच्चा काशी कलवट भी खाना है। कैसे खाना है? खुद काशी नाथ शिव बाबा कहते हैं हम तुम सबको लेने आए हैं। काशी कलवट अब खाना ही पड़ेगा।
नेचुरल कैलामिटीज भी अभी आने वाली है, उस समय तुमको भी याद में रहना है। वह भी याद में रह कुएं में कूदते थे। काशी कलवट खाने वाले शिव काशी की याद में रह कुएं में कूदते थे, परंतु कुएं में कूदने से कुछ होता नहीं। यहाँ तो तुमको ऐसा बनना है जो सजा न खानी पड़े, नहीं तो इतना पद पा नहीं सकेंगे। बाबा की याद से ही विकर्म विनाश होते हैं। साथ साथ यह ज्ञान है कि हम फिर चौरासी का चक्र लगाएंगे। इस नॉलेज को धारण करने से हम चक्रवर्ती राजा बनेंगे। कोई भी विकर्म नहीं करना है। कुछ भी पूछना हो तो बाबा से राय पूछ सकते हो। सर्जन तो मैं एक ही हूं ना, चाहे सन्मुख पूछो चाहे चिट्ठी में पूछो, बाबा रास्ता बताएंगे। बाबा कितना छोटा स्टार है और महिमा कितनी भारी है। कर्तव्य किया है तभी तो महिमा गाते हैं। ईश्वर ही सबके सदगति दाता है। इनको भी ज्ञान देने वाला वो परमपिता परमात्मा ज्ञान का सागर है। बाबा कहते हैं, बच्चे एक बाबा को याद करो और अति मीठा बनना है। एक बाबा को याद करो और अति मीठा बनना है। शिव बाबा कितना मीठा है, प्यार से सबको समझाते रहते हैं। बाबा प्यार का सागर है तो जरूर प्यार ही करेंगे। बाप कहते हैं, मीठे मीठे बच्चे, किसको भी मनसा वाचा कर्मणा दुख नहीं दो। भल तुमसे किसकी दुश्मनी हो तो भी तुम्हारी बुद्धि में दुख देने का ख्याल न आए। सबको सुख की ही बात बतानी है, अंदर किसके लिए बुखार नहीं रखना है। देखो वह शंकराचार्य आदि को कितने बड़े बड़े चांदी के सिंहासन पर बिठाते हैं। यहाँ शिव बाबा जो तुमको कौड़ी से हीरे जैसा बनाते हैं, उनको तो हीरो का सिंहासन होना चाहिए। परंतु शिव बाबा कहते हैं, मैं पतित शरीर और पतित दुनिया में आता हूं। देखो बाबा ने कुर्सी कैसे ली है। बाबा की बैठने की कुर्सी भी एकदम साधारण लकड़े की थी। तो बाबा कहे, देखो बाबा ने कुर्सी कैसी ली है, अपने रहने लिए भी कुछ मांगते नहीं।
ब्रह्मा बाबा ने अपने लिए कभी कुछ मांगा नहीं। जहां भी रहा, जहां भी रहा लो, गाते भी है, गोदरी में करतार देखा। भक्ति मार्ग का गायन है, गोदरी में करतार देखा, अर्थात भगवान आकर पुरानी गोदड़ी, गोदड़ी कहते हैं ना गोदड़ी, तो पुरानी गोदड़ी में बैठा है। ब्रह्मा बाबा का शरीर क्या है? पुरानी गोदड़ी है जिसमें बैठा है। अब बाप गोल्डन एजेड विश्व का मालिक बनाने आया है। कहते हैं मुझे इस पतित दुनिया में तीन पैर पृथ्वी के भी नहीं मिलते, विश्व का मालिक भी तुम ही बनते हो। मेरा ड्रामा में पार्ट ही यह है। भक्ति मार्ग में भी मुझे सुख देना है। माया बहुत दुखी बनाती है। बाप दुख से लिबरेट कर शांति धाम और सुख धाम में ले जाते हैं। इस खेल को ही कोई नहीं जानते। बाबा के इस खेल को कोई नहीं जानते हैं। इस समय एक है भक्ति का पॉम्प, दूसरा है माया का पॉम्प। दो पॉम्प मशहूर है, एक है भक्ति का पॉम्प, दूसरा है माया का पॉम्प। साइंस से देखो क्या क्या बना दिया है। मनुष्य समझते हैं हम स्वर्ग में बैठे हैं। बाप कहते हैं यह साइंस का पॉम्प है, माया का पॉम्प कहो साइंस का पॉम्प है। यह सब गए कि गए, ये इतने सब बड़े बड़े मकान आदि सब गिरेंगे। फिर ये साइंस सतयुग में तुमको सुख के काम में आएगी। इस साइंस से ही विनाश होगा, फिर इसी से ही बहुत सुख भोगेंगे। यह खेल है। तुम बच्चों को बहुत बहुत मीठा बनना है। मम्मा बाबा कभी किसको दुख नहीं देते हैं, समझाते रहते हैं। बच्चे कभी आपस में लड़ो झगड़ो नहीं, कहां भी मात पिता की पत नहीं गंवाना, अर्थात मात पिता की इज्जत नहीं गंवाना। इस मटेरियल जिस्मानी देह से ममत्व मिटाओ, एक बाबा को याद करो। सब कुछ खत्म होने की चीज है, अब हमको वापस जाना है, बाबा को सर्विस में मदद करनी है। सच्चे सच्चे सैल्वेशन आर्मी तुम हो, खुदाई खिदमतगार। विश्व का बेड़ा जो डूबा हुआ है उनको तुम पार करते हो। तुम जानते हो यह चक्र कैसे फिरता है। सवेरे तीन चार बजे उठकर बैठ चिंतन करो तो बहुत खुशी रहेगी और पक्के हो जाएंगे। रिवाइज नहीं करेंगे तो माया भुला देंगी। मंथन करो, आज बाबा ने क्या समझाया।
एकांत में बैठ विचार सागर मंथन करना चाहिए। यहाँ भी एकांत अच्छी है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, मनसा वाचा कर्मणा, किसी को भी दुख नहीं देना है, किसी की बात दिल में नहीं रखनी है, बाप समान प्यार का सागर बनना है। दूसरी पॉइंट, एकांत में बैठ विचार सागर मंथन करना है, मंथन कर फिर प्रेम से समझाना है, बाबा की सर्विस में मददगार बनना है। आज का बाबा का मधुर वरदान है, अपने चेहरे और चलन से रूहानी रॉयल्टी का अनुभव कराने वाले संपूर्ण पवित्र भव। अपने चेहरे और चलन से रूहानी रॉयल्टी का अनुभव कराने वाले संपूर्ण पवित्र भव। रूहानी रॉयल्टी का फाउंडेशन संपूर्ण पवित्रता है। संपूर्ण प्यूरिटी ही रॉयल्टी है। इस रूहानी रॉयल्टी की झलक पवित्र आत्मा के स्वरूप से दिखाई देंगी। यह चमक कभी छिप नहीं सकती। कोई कितना भी स्वयं को गुप्त रखे, लेकिन उनके बोल, उनका संबंध संपर्क, रूहानी व्यवहार का प्रभाव उनको प्रत्यक्ष करेगा। तो हर एक नॉलेज के दर्पण में देखो कि मेरे चेहरे पर चलन में वह रॉयल्टी दिखाई देती है, वह साधारण चेहरा, साधारण चलन है। आज का स्लोगन है, सदा परमात्मा पालना के अंदर रहना ही भाग्यवान बनना है। सदा परमात्मा पालना के अंदर रहना ही भाग्यवान बनना है। अच्छा, ओम शांति।